दोस्तों, आज बात करेंगे zerodol tablet के बारे में। इस Video में जानेंगे zerodol tablet के अंदर केमिकल कंटेंट क्या है, ये कितना इफेक्टिव होता है, क्या इसके साइड इफेक्ट होते हैं, कितने दिन तक लेना सेफ है और किस किस मेडिकल कंडीशन में पेशेंट को लेना चाहिए। तो Video के अंत तक बने रहिए। दोस्तों, जीरोडोल एक शेड्यूल एच मेडिसिन है, मतलब इसको लेने से पहले आपको किसी न किसी डॉक्टर, केमिस्ट, ड्रगिस्ट, फार्मासिस्ट या फार्माकोलॉजिस्ट की सलाह लेना आवश्यक है। दोस्तों, जीरोडोल एक पूर्णतः एलोपैथिक दवा है। अगर केमिकल कॉम्पोजिशन की बात करें तो इसके अंदर एसिक्लोफेनाक 100 एम जी डाला गया। Aceclofenac non steroidal anti inflammatory drug का एक फैमिली मेंबर है। जनरली हम इसको NSAID बोल देते हैं। और मोलिकुलर फार्मूले की बात करें तो C sixteen S thirteen C L two N O four इसका जो है मोलिकुलर फार्मूला होता है। दोस्तों, मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ की बात करें तो ये एंटीपायरेटिक और एनाल्जेसिक होता है, इसलिए ये जो है माइल्ड टू मॉडरेट पेन और फीवर में भी इसको जो है दिया जाता है, क्योंकि ये टेम्परेचर को मेंटेन करता है या फीवर को रिड्यूस करता है। अगर दोस्तों बात करें इसकी डोज की, तो जनरली एक अडल्ट पेशेंट के लिए इसको 100 एम जी सुबह नाश्ते के बाद और 100 एम जी शाम खाने के बाद दिया जाता है, जो कि एक सफिशिएंट डोज हो जाती है। डोज पेशेंट की बीमारी की सीवियरिटी के हिसाब से भी एडजस्ट की जाती है। कहीं पे डॉक्टर इसको जो है ज़्यादा भी दे सकते हैं और कहीं इसको जो है कम भी दे सकते हैं। बच्चों के लिए दवा बनी नहीं है, कहीं कहीं इसको जो है सिरप फॉर्म में ये देखने को मिलती है बच्चों के लिए। तो इसको जो है एक अडल्ट या फिर जितने भी 18 प्लस लोग हैं वो इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, अगर बात करूँ इसके साइड इफ़ेक्ट की, तो वैसे जनरली कोई ऐसे खास साइड इफ़ेक्ट देखने को इसके नहीं मिलते। मेरी अपनी प्रैक्टिस में और मेरे सीनियरों की प्रैक्टिस में इसको लेने से किसी को जो है ज़्यादा गले में खुश्की महसूस होती है अगर साइड इफ़ेक्ट करता है तो ये, जो कि ज़्यादातर उसको जो है पानी पीने की सलाह दी जाती है, या फिर किसी का जो है Stomac को अपसेट कर सकता है, कॉन्स्टिपेशन जैसी शिकायत हो सकती है, कभी-कभी जो है चक्कर आने जैसी शिकायत होती है। लेकिन ये जो है ये सिम्टम जो है एक दो दिन में सबसाइड हो जाते हैं। और ऑन the spot की बात करें तो पाँच से सात मिनट ये जो है सिम्टम्स आते हैं और उसके बाद जो है हम कोई ना कोई साथ में कोई या तो कोई एंटी एंटासिड वगैरह कोई टैबलेट या सिरप फॉर्म में या कैप्सूल फॉर्म में कोई मेडिसिन दे देते हैं ओरली, तो ये जो है साइड इफ़ेक्ट सबसाइड हो जाते हैं। ये बहुत अच्छा पेन किलर है और सेफ पेन किलर हम इसे जो है मानते हैं। ये जनरल पेन किलर है जो सभी तरह की मेडिकल कंडीशन, जैसे कि अगर किसी को भी दाढ़ का या चोट का, मोच का या जोड़ों का या गठिया का किसी भी तरह का अगर दर्द होता है या फिर स्वेलिंग होती है तो उसमें इसको देना जो है उचित समझा जाता है और सामान्य तौर पे ये जो है काम भी करता है। हमारी बॉडी के अंदर अगर प्रोस्टाग्लैंडिन बढ़ने लगती है तो ये समस्याएं देखने को मिलती हैं, जैसे कि ओडिमा हो जाना, स्वेलिंग हो जाना कहीं, या फिर दर्द होना, स्पाज्म होना मसल्स के अंदर, या फिर रेडनेस होना, इस तरह की ये समस्या होती है तो उन सबको ये जो है सबसाइड कर देता है। और इसको लेने के बाद पेशेंट जो है अच्छा महसूस करता है और वो रिलैक्स महसूस करता है, पेन उसका जो है सबसाइड हो जाता है। अगर जनरली बात करें तो ये किसी भी बीमारी को ठीक नहीं करता है, जो बीमारी से रिलेटेड सिम्टम्स हैं उनको ये जो है सबसाइड करता है या ठीक करता है। इसको जो है और बहुत सारी दवाओं के साथ जो है प्रिस्क्राइब किया जाता है। बहुत से कॉम्बिनेशनों में ये दवा मिलती है, पैरासीटामोल के साथ, डाइसाइक्लोमिन के साथ, तो अलग अलग जो है दवाओं के अलग अलग यूजेज के हिसाब से इस दवा को दिया जाता है। लेकिन आप इतना समझ लीजिए ये जनरल पेन किलर है और इसको लेने से आपको लत वगैरह की कोई दिक्कत नहीं होती है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको सारे सवाल जवाब इस Video में मिल गए होंगे। फिर भी अगर कोई क्वेरी आपकी रह जाती है तो कमेंट बॉक्स आपके लिए खुला हुआ है, आप, आप कमेंट में एक कमेंट अपने ड्रॉप कर सकते हैं। अगर मुझे ऐसा लगा कि इस सवाल का उत्तर इसमें नहीं दिया गया है या ये सवाल ऐसा है जिस पर कोई फर्दर Video बनानी चाहिए या फिर इस सवाल का जवाब देना चाहिए, तो मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आपको कमेंट के माध्यम से भी जवाब देने की, साथ में अगर Video की ज़रूरत पड़ी तो Video की। वैसे मैंने बहुत सारे सवाल और जवाब इसमें अपना आप से लेके ही जो है सॉल्व कर दिए हैं आपको। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर Video अच्छी लगती है तो एक लाइक कर दें, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर दें। मैं मिलता हूं किसी नए Video में नए टॉपिक के साथ, तब तक चैनल को विजिट करते रहें।